Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज की इस वीडियो सेशन में हम 8 दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस स्लाइड पर दिए गए सभी पॉइंट्स को जरूर पढ़ें। कोई भी आपका डाउट हो, कुछ भी आप पूछना चाहें तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। साथ ही आपको बताना चाहूँगा, जो हमारे PDF सब्सक्राइबर्स हैं तो आप ऐप ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि वहीं पर अब से आपको PDF प्रोवाइड की जाएंगी। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। 2021 सऊदी अरेबियन ग्रां प्री किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A. So Lewis Hamilton won the 2021 Saudi Arabian Grand Prix. तो देखिए, फार्मूला वन रेसिंग की बात हो रही है यहाँ पर। तो लुइस हैमिल्टन जो कि ब्रिटिश रेसिंग ड्राइवर है, इन्होंने 2021 सऊदी अरेबियन ग्रां प्री जीता है। ये मर्सिडीज़ के लिए पार्टिसिपेट करते हैं। बाकी आपको जानना चाहिए इस साल 2021 में इन्होंने कौन-कौन से टाइटल जीते। Qatar GP, Brazilian GP, Russian GP, British GP, Spanish GP, Portuguese GP and Bahrain GP. तो ये सभी आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। भारत और किस बैंक ने उत्तराखंड में जल आपूर्ति और स्वच्छता में सुधार के लिए 125 मिलियन यूएस डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं? World Bank, New Development Bank, Asian Development Bank या फिर Asian Infrastructure and Investment Bank. सही आंसर होगा option C. So India and Asian Development Bank signed a 125 million US dollar loan to improve water supply and sanitation in Uttarakhand. ठीक है, तो उत्तराखंड में जो वाटर सप्लाई है उसके लिए 125 मिलियन यूएस डॉलर का लोन साइन किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उत्तराखंड और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने। बाकी आप सभी जानते हैं, बार बार हम आपको बताते भी हैं कि एडीबी का हेडक्वार्टर्स मंदलुयांग मनीला फिलीपींस में है। प्रेसिडेंट है मासात्सुकु अशाकावा और इसकी स्थापना कब हुई थी ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, सन पूछा जाता है, तो 1966। और हाल ही में हमने इससे जुड़े Current Affairs ये पढ़े हैं कि अगरतला में 61 मिलियन यूएस डॉलर का लोन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एडीबी के साथ साइन किया है ताकि अगरतला में अर्बन सर्विसेज को इम्प्रूव किया जाए। साथ ही आपको बताना चाहेंगे एशियन डेवलपमेंट बैंक भारत में इंडस्ट्रियल कॉरिडोर डेवलपमेंट के लिए भी 250 मिलियन यूएस डॉलर का लोन प्रोवाइड कराएगा। ये हम एमसीक्यूज में ही पढ़ चुके हैं, आपको याद होगा, तो यहाँ पर रिवीजन पर्पज़ के लिए आपको बता रहे हैं। आगे बढ़ते हैं।
शारदा मेनन कौन थी? ऑप्शंस आपके सामने, India's first women psychiatrist, India's first women speaker of Lok Sabha, India's first women to win the Miss Earth title या फिर India's first women chief election commissioner. सही आंसर होगा option A. So Sharda Menon was India's first women psychiatrist. तो देखिए इनका हाल ही में निधन हो गया है, इसलिए क्वेश्चन आपके लिए फ्रेम किया गया है। तो ये इंडिया की फर्स्ट वुमेन साइकेट्रिस्ट थी और साल उन्नीस सौ बयानवे में इनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। आपको बता दें इन्होंने सिजोफ्रेनिया रिसर्च फाउंडेशन इसकी भी स्थापना की थी। किस राज्य ने हमार अपन बजट नाम से एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है? बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल या फिर मध्य प्रदेश? सही आंसर होगा option B. So Jharkhand has launched a web portal named Hamar Apan budget. जानेंगे इसके बारे में। तो देखिए 2022-23 का जो बजट पेश किया जाएगा झारखंड सरकार द्वारा, तो उसमें लोगों से उनके सजेशंस मांगे जा रहे हैं इस वेबसाइट और मोबाइल ऐप के थ्रू। तो जो झारखंड के चीफ मिनिस्टर हैं हेमंत सोरेन, इन्होंने हमार अपना बजट नाम से एक ऐप या फिर वेबसाइट लॉन्च की है। बाकी आप सभी जानते हैं कि कैपिटल रांची है और गवर्नर है रमेश बैस। झारखंड के बारे में आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये जानने चाहिए कि बोकारो स्टील प्लांट है यहाँ पर, Tata iron and steel company TISCO जिसे बोलते हैं जमशेदपुर में है, जवाहरलाल नेहरू जूलॉजिकल गार्डन है, काफ़ी पूछा जाता है, दलमा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है यहाँ पर, भगवान बिरसा जूलॉजिकल गार्डन है, बेतला नेशनल पार्क कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, हजारीबाग नेशनल पार्क है, ततलोई हॉट वाटर स्ट्रीम है और सारंदा फॉरेस्ट है। याद रखेंगे सारंदा फॉरेस्ट, एक बार यूपी पीसीएस में पूछा गया था सारंदा फॉरेस्ट कहाँ पर है, तो याद रखिएगा आप इसको, झारखंड की बात हो रही है। भारत के पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त का नाम बताइए जो International Institute for Democracy and Electoral Assistance के सलाहकार बोर्ड में शामिल हुए हैं। सुनील अरोड़ा, नसीम जैदी, अचल कुमार ज्योति या फिर ओम प्रकाश रावत। सही आंसर है option A. So former chief election commissioner of India Sunil Arora has joined the board of advisers for International Institute for Democracy and Electoral Assistance. ठीक है, तो देखिए एक इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि स्टॉकहोम स्वीडन में है, तो इसी में ही जो है एज अ मेंबर या फिर बोर्ड ऑफ एडवाइज़र में इन्होंने ज्वाइन किया है। सुनील अरोड़ा ने भारत के पूर्व चीफ कमिश्नर रह चुके हैं। आपको बता दें ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ना आईडीए, तो चौंतीस मेंबर कंट्रीज इसमें शामिल है और इंडिया भी इसका एक फाउंडिंग मेंबर रहा है। तो जो ये बोर्ड ऑफ एडवाइज़र्स होते हैं इसमें पंद्रह मेंबर होते हैं, तो उन्हीं में से एक है सुनील अरोड़ा। इनमें से किस बैडमिंटन खिलाड़ी को बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा क्रमशः वर्ष 2021 का पुरुष और महिला खिलाड़ी नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर है option C. So Viktor Axelsen and Tai Tzu Ying.
Are named male and female player of the year 2021 respectively by the Badminton World Federation. तो देखिए जो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन है इसने 2021 के जो best male and female player रहे हैं उनके नाम घोषित किए हैं। तो डेनमार्क के विक्टर एक्सेलसन और ताइवान की ताई सू जिंग, इन दोनों को अपनी अपनी कैटेगरी में बेस्ट बताया गया है। आपको बता दें विक्टर ने ओलंपिक में जो टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था और ताई सू जिंग ने टोक्यो गेम्स में सिल्वर मेडल जीता है। बाकी आप जानते हैं कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का हेडक्वार्टर्स कुआलालंपुर मलेशिया में है, ये भी पूछा जाता है एग्जाम में, याद रखिएगा Sports सेक्शन में। और देखिए बाकी के अवार्ड भी आप खुद से जरूर पढ़ें। Most improve player of the year किसे मिला है, player of the year Eddie Chung most promising player, male para badminton player of the year Q Jimo को मिला है, female para badminton player of the year, para badminton player of the year. तो इन सभी को आप देख लीजिएगा। वैसे इंपॉर्टेंट आपके लिए यही सब है क्योंकि न्यूज़ में ये भी हैं तो इसलिए मुझको आपको ये प्रोवाइड कराना ज़रूरी है, इसलिए मैंने यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया है। बाकी इंपॉर्टेंट यही है। आगे बढ़ते हैं। दूरदर्शन केंद्र के अर्थ स्टेशन का उद्घाटन किस शहर में हुआ है? कानपुर, लखनऊ, गोरखपुर या फिर मुरादाबाद? सही आंसर होगा option C. So earth station of Doordarshan Kendra inaugurated in Gorakhpur. तो देखिए जो union minister of information and broadcasting है अनुराग सिंह ठाकुर और उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ, इन्होंने अर्थ स्टेशन ऑफ दूरदर्शन केंद्र गोरखपुर इसको इनोग्रेट किया है। साथ ही इन्होंने एफएम स्टेशंस भी इनोग्रेट किया है इटावा में, लखीमपुर खेड़ी में और बहराइच डिस्ट्रिक्ट में। देखिए जो इस तरह से क्वेश्चन होते हैं ना, मान लीजिए इसमें लिखा है union minister of information and broadcasting Anurag Singh Thakur, तो यहीं से आपको एक पॉइंट ये भी नोट कर लेना चाहिए कि इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर कौन है। ठीक है, क्वेश्चन तो है ही है, पर इसी में ही आपको ये भी आपका रिवाइज होता रहता है, इसलिए मैं इसको ज़रूर मेंशन करता हूँ। बाकी आपको जानना चाहिए जो ऑल इंडिया रेडियो है इसके डायरेक्टर जनरल है एन वेणुधर रेड्डी और दूरदर्शन के डायरेक्टर जनरल हैं मयंक कुमार अग्रवाल। असम वैभव पुरस्कार 2021 के प्राप्तकर्ता के रूप में किसे नामित किया गया है? रतन टाटा, शिव नादर, अजीम प्रेमजी या फिर मुकेश अंबानी? सही आंसर है option A. So Ratan Tata has been named as the recipient of Assam Vaibhav award 2021। तो देखिए former Tata Sons chairman Ratan Tata, इनको असम वैभव अवार्ड के लिए चुना गया है क्योंकि इन्होंने आसाम में जो कैंसर केयर फैसिलिटीज़ है उनमें काफ़ी बड़ी मात्रा में कंट्रीब्यूट किया है। साथ ही असम सौरभ अवार्ड भी पांच पर्सनैलिटीज़ को दिया जाएगा। कौन कौन है? Kamalendu Deb Karori, doctor Laxman S, professor Deepak Chand Jain, Lovlina Borgohain जो कि बॉक्सर हैं और नील पवन बरुआ।
कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी ईपीएफओ में केंद्रीय भविष्य निधि आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? प्रिया जैन, संजय जैन, दीपक मल्होत्रा या फिर नीलम शम्मी राव। सही आंसर होगा option D. So Neelam Shammi Rao has been appointed as the Central Provident Fund Commissioner in the Employees Provident Fund Organisation EPFO। ठीक है, तो ये क्या है, मध्य प्रदेश कैडर की आईएएस ऑफिसर हैं नीलम और इनको सेंट्रल प्रोविडेंट फंड कमिश्नर बनाया गया है। तो ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। यूनिक्स ने किस भारतीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर को अपना Brand Ambassad बनाया है? विराट कोहली, ऋषभ पंत, जसप्रीत बुमराह या फिर अजिंक्य रहाणे। सही आंसर है option C. So Unix has signed Jasprit Bumrah as their brand ambassador. ठीक है, तो यूनिक्स आप जानते हैं पॉपुलर इंडिया ब्रांड है जो कि कई तरह के मोबाइल एक्सेसरीज जो स्मार्टफोन्स के लिए यूज़ होती हैं, इसका एक प्लेटफॉर्म है। तो इसने जसप्रीत बुमराह को अपना Brand Ambassad नियुक्त किया है। अदामा बैरो ने किस देश में राष्ट्रपति चुनाव जीता? सूडान, गाम्बिया, सेनेगल या फिर बुर्किना फासो। सही आंसर होगा option B. So Adama Barrow won the presidential elections in Gambia. बाकी आपको जानना चाहिए कि कैपिटल क्या है, बंजुल, और करेंसी है दलासी। भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ का नाम बताइए जिन्हें सिप्रियन फोयस पुरस्कार के लिए चुना गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. So Indian American mathematician Nikhil Srivastava has been selected for the inaugural Cyprian Foias Prize. जानेंगे इनके बारे में तो देखिए ये फाइव थाउजेंड डॉलर का कैश प्राइस में दिया जाता है सिप्रियन फोयस प्राइज। तो ये मिला है जो Indian American mathematician Nikhil Srivastava इनको। तो केवल इन्हीं को ही नहीं मिला है, इनके साथ दो और हैं, उनको भी जान लेते हैं कौन कौन है, एडम मार्कस और डेनियल स्पेलमैन। आपको बता दें जो ये श्रीवास्तव है, निखिल श्रीवास्तव जो है, ये यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया बर्कले यहाँ पर जो है टीचर हैं। किस बैंक ने इंडिया इंटरनेशनल एक्सचेंज और लग्जमबर्ग स्टॉक एक्सचेंज पर एक साथ अपने 650 million US dollar green bond को सूचीबद्ध किया है, यानी कि लिस्ट किया है? Bank of India, State Bank of India, Union Bank of India फिर पंजाब नेशनल बैंक। सही आंसर होगा option B. So State Bank of India listed its 650 million US dollar green bond simultaneously on the India International Exchange and Luxembourg Stock Exchange. ठीक है, तो ये भी आपका एसबीआई के रिगार्डिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है। कितने मिलियन का ग्रीन बॉन्ड है? 650 मिलियन यूएस डॉलर का ग्रीन बॉन्ड है ये। इंडिया इंटरनेशनल एक्सचेंज और लग्जमबर्ग स्टॉक एक्सचेंज में इसने अपना लिस्ट किया है।
किनारा कैपिटल ने किस भारतीय क्रिकेटर को अपना आधिकारिक Brand Ambassad बनाया है? आर अश्विन, विराट कोहली, रोहित शर्मा या फिर रविंद्र जडेजा। सही आंसर है option D. So Kinara Capital, an innovative fast growing fintech serving India's MSME, announced that it has signed the Indian cricket team signing star Ravindra Jadeja as its official brand ambassador. किस बैंक ने पहला stand alone metal debit card launch किया? Yes Bank, Axis Bank, IndusInd Bank या फिर आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। सही आंसर होगा option D. So IDFC First Bank announce the launch of first private infinite, the country's first ever stand alone metal debit card in partnership with Visa. किसके साथ? वीजा के साथ। तो ये भी आ सकता है किसके साथ पार्टनरशिप में, क्या मास्टर कार्ड के साथ, ठीक है, तो इस तरह से भी आ सकता है क्वेश्चन। तो वीजा के साथ पार्टनरशिप में इसने लॉन्च किया, क्या नाम है? फर्स्ट प्राइवेट इन्फाइनाइट। तो ये क्या है? First ever stand alone metal debit card IDFC First Bank द्वारा लॉन्च किया गया। बाकी आप जानते हैं आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के सीईओ वी वैद्यनाथन हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है, टैगलाइन है बैंकिंग हटके। वाहन वित्त पोषण के लिए किस बैंक ने Toyota Kirloskar motor private limited के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? RBL bank, HDFC bank, Karnataka bank या फिर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। सही आंसर है option C. So Karnataka Bank has signed MOU with Toyota Kirloskar Motor Private Limited for vehicle financing. तो व्हीकल फाइनेंसिंग के लिए Toyota Kirloskar motor private limited ने कर्नाटका बैंक के साथ एमओयू साइन किए हैं। बाकी आपको जानना चाहिए कर्नाटका बैंक का एमडी एंड सीईओ हैं महाबलेश्वरा एमएस, हेडक्वार्टर्स मंगलोर में है, टैगलाइन है your family bank across India. Karnataka Vikas Grameen bank ने बीमा उत्पाद बेचने के लिए किस सामान्य बीमा कंपनी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर है option B. So Karnataka Vikas Grameen Bank has signed MOU with Liberty General Insurance for selling insurance products. तो अपने दो छः सौ उनतीस ब्रांचेस में जो है लिबर्टी जनरल इंश्योरेंस के जो प्रोडक्ट्स हैं, जो इनकी बीमा पॉलिसीज हैं, उनको बेचेगा कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन OECD के अनुसार फिस्कल ईयर 22 के लिए भारत का जीडीपी पूर्वानुमान क्या है? सही आंसर है option D. So India GDP forecast for fiscal year 22 as per the OECD is 9.4%। तो देखिए पहले इन्होंने 9.7% बोला था, अब इसको घटाकर 9.4% कर दिया है फिस्कल ईयर 22 यानी कि 2021-22 के लिए। किसने? Organisation for Economic Cooperation and Development OECD ने। OECD के बारे में आपको जानना चाहिए, हेडक्वार्टर्स पेरिस फ्रांस में, इसकी स्थापना साल 1961 में हुई थी, 1961, थर्टीथ ऑफ सितंबर।
अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Rajshri Sancheti is associated with which sport? Answer is shooter. तो देखिए शूटर हैं और नेशनल कंपटीशन में इन्होंने जो है गोल्ड जीता है मध्य प्रदेश में एयर राइफल में, तो इसलिए ये न्यूज़ में रही। Name the governor and chief minister of Madhya Pradesh. So governor is Mangubhai C Patel and chief minister is Shivraj Singh Chauhan. Which airline has been acquired by Murali Raj Jalan Carlo Capital Consortium? Answer is Jet Airways. Buy Now Pay at Approval feature has been launched by which life insurance company? Max Life Insurance. Harihar Kshetra Mela और Sonepur Cattle Fair is the biggest cattle fair in Asia held in which state? Answer is Bihar. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिए हैं फ्रेंड्स, इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे और यदि आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। Keshavadi dance is performed in which state? Important है क्वेश्चन ये। Name the governor and chief minister of Gujarat. What was the theme for World AIDS Day 2021? Which bank launched India's first credit card made from recycled PVC plastic? Who is the MD and CEO of Indian Farmers Fertilizers Cooperative Limited यानी कि इफको। तो देखिए जो थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन है तो हमने MCQ फॉर्मेट में किया था, तो आप देखते हैं कितना आप रिवाइज करते हैं अपने Current Affairs को। इनका आंसर आपको बताना है दोनों का, ठीक है। कोशिश कीजिएगा कि फर्स्ट का आंसर भी आप हमें ज़रूर से बताएं। अगर आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताया करें। गुजरात के चीफ मिनिस्टर का नाम तो आपको पता ही होगा, कम से कम मैं बात कर रहा हूँ, तो वो ज़रूर आप बता दीजिएगा। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस जो है पा सकते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप ज़रूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you guys. साथ ही जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो हमारे PDF सब्सक्राइबर्स हैं तो उनको PDF आपसे ऐप पर ही Available होगी, ड्राइव पर अपलोड नहीं की जाएगी, ठीक है। तो आप Current Affairs Funda नाम से ऐप है हमारी, उसको इंस्टॉल ज़रूर कर लें। Thank you guys.